अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे fsc part 1 physics chapter number 6 fluid dynamics और इसका जो टॉपिक दूसरा है हमारे पास Fluid Friction And Stokes Law। तो सबसे पहले हम लोग इसको बुक से रीड करेंगे, ठीक है, थ्योरीज वगैरह, ताकि आप लोगों को भी वर्ड टू वर्ड क्लियर हो जाए, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग इसके डेरिवेशन को करेंगे। सबसे पहले अगर आप लोग यहाँ पे देखिए फ्लूइड फ्रिक्शन क्या होता है, फ्लूइड से पता चल रहा है, मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि फ्लूइड क्या होता है, गैस और लिक्विड, ठीक है। गैस और लिक्विड को हम लोग फ्लूइड बोलते हैं। फ्लूइड का फ्रिक्शन और stokes Law. Stokes Law क्या है ये मैं आपको आगे बताऊंगी। अभी फ्लूइड फ्रिक्शन को देखते हैं। Fluid friction occurs when adjacent layers in a fluid यानी लिक्विड और gas are moving at different velocities. Fluid friction कब होती है? जब एडजेसेंट लेयर यानी जो साथ साथ जो लेयर्स चल रही हैं ना, यानी गैस और लिक्विड में, वो जब मूव करती हैं डिफरेंट वेलोसिटीज़ के साथ, तब यहाँ पे क्या प्रोड्यूस होता है, फ्रिक्शन प्रोड्यूस होता है, जिसको हम लोग फ्लूइड फ्रिक्शन बोलते हैं। Fluid friction depends upon the viscosity of the fluid. Viscosity of the fluid पे भी ये डिपेंड करता है। विस्कोसिटी इज गाढ़ापन, ठीक है, गाढ़ापन यानी थिकनेस, थिकनेस के, फ्लूइड की थिकनेस से भी डिपेंड करता है फ्लूइड फ्रिक्शन। जितना ज़्यादा फ्लूइड की विस्कोसिटी होगी उतना ज़्यादा क्या होगा, फ्रिक्शन होगी, फ्लूइड फ्रिक्शन होगी, ठीक है। इसके बाद है and relative speeds between the layers of the fluid. और किस पे डिपेंड करता है, रिलेटिव स्पीड पे डिपेंड करता है। रिलेटिव स्पीड क्या मतलब है कि दोनों का, यानी जो लेयर्स के दरमियान जो स्पीड होंगी ना, उन दोनों का मुवाजना करके, दोनों को रिलेट करके, ठीक है, किसकी स्पीड ज़्यादा होगी, यानी दो लेयर्स है ना, लेट्स सपोज अगर मैं यहाँ पे बना दूँ, ये पर समझे दो लेयर्स है, ठीक है, ये दो लेयर्स बन गई है, इन दोनों की स्पीड को रिलेट करके हम लोग बताएंगे कि इससे हमारे पास, इस पर भी हमारे पास, इस पर फ्लूइड फ्रिक्शन डिपेंड करता है, किस पे डिपेंड करता है, relative speeds between the layers of the fluid पे। उसके बाद है when an object moves through fluid, जब कोई ऑब्जेक्ट मूव करता है फ्लूइड से, या, यानी गैस और लिक्विड से, फ्लूइड से आपको ये बात आनी चाहिए, ठीक है, जहन में। The fluid exerts a retarding force, तो फ्लूइड क्या लगाती है, रिटार्डिंग फोर्स लगाती है। लेट्स सपोज के लिक्विड में से कोई एक ऑब्जेक्ट पास हो रहा है, ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट लेट्स सपोज कागज़ से, ठीक है, या फिर आ, कोई भी भारी चीज़ बोल दें, आ, पत्थर वगैरह बोल दें, तो उस पर क्या लगता है, रिटार्डिंग फोर्स लगती है। That tends to reduce the speed of the object, तो वो उसकी स्पीड को क्या करती है, कम करने की कोशिश करती है। This retarding force experience by an object moving through a fluid is called the drag force, और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ड्रैग फोर्स बोलते हैं। और वो जो ड्रैग फोर्स होता है वो थोड़ा अपवर्ड लगता है, ठीक है, और जो वेलोसिटी होती है वो डाउनवर्ड होती है, उसकी अपनी वेलोसिटी डाउनवर्ड होती है, जबकि ड्रैग फोर्स क्या होती है, अपवर्ड होती है, क्योंकि उसको रोकने की कोशिश कर रही है, बॉडी खुद तो नीचे जाने की कोशिश कर रही है, लेकिन जो उसको जो ड्रैग फोर्स लग रही है वो क्या कर रही है, उसको जाने नहीं दे रही और उसकी वेलोसिटी को कम कर रही है। The retarding force, this retarding force experience by an object moving through a fluid is called drag force. The moving body exerts a force on the fluid to push it out of on the way. तो मूविंग बॉडी क्या करती है, फोर्स लगाती है फ्लूइड पे ताकि वो उसमें से निकल जाए, ठीक है, to push it out of the way, यानी इसको अपने रास्ते से हटा दे, ठीक है, उसके, उसके ऊपर फोर्स लगा रही होती है द मूविंग बॉडी, जो बॉडी मूव कर रही होती है, एक्सर्ट्स अ फोर्स, फोर्स लगाती है फ्लूइड पे ताकि वो उसको अपने रास्ते से हटा दे, यानी फ्लूइड को अपने रास्ते से हटा दे, क्योंकि फ्लूइड उस पर ड्रैग फोर्स लगा रही है।
तो वो रिटार्डिंग फोर्स क्या थी? ड्रैग फोर्स थी। By Newton's third law the fluid pushes back on the body, तो फ्लूइड क्या करी होगी? Pushes back on the body with an equal and opposite force. Fluid भी अपना जोर लगा रही होगी, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट भी जोर लगा रहा है और दोनों लगा रहे हैं, तो उसका क्या मतलब है कि एक्शन रिएक्शन फोर्स आप लोगों ने पढ़ा होगा कि न्यूटन्स के थर्ड लॉ के मुताबिक ये क्या होगा कि फ्लूइड भी पुश करेगा बॉडी को या फिर ऑब्जेक्ट को with an equal and opposite force, equal opposite force के साथ। Putting our hand out of the window of a fasting of a fast moving car show us the existence of the fluid friction. Let's suppose कि आप किसी गाड़ी में जा रहे हैं, ठीक है, ट्रैवल कर रहे हैं, तो आप अगर अपने हाथ को बाहर निकालें खिड़की से, तो उससे क्या होगा, आपके हाथों पर ड्रैग फोर्स लगेगा, आपका हाथ पीछे की तरफ पुल हो रहा होगा, ठीक है, पीछे की तरफ खिंच रहा होगा। तो वो क्या होता है कि वो हमें ये बताता है कि एग्जिस्टेंस ऑफ Fluid Friction, क्या गैस अभी अब यहाँ पे अगर आप लोग देखें कि आप लोगों ने अगर अपना हैंड जो है ना बाहर निकाला हुआ है खिड़की गाड़ी की खिड़की से, ठीक है, निकाला हुआ है। अब देखें बाहर क्या है, गैस है, यानी हवा है, ठीक है, हवा एयर को तो हम लोग गैस में डालेंगे ना, तो गैस हमारे पास आ, इसको खींच रही होगी, यानी हमारा जो हाथ है वो आगे की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ड्रैग फोर्स को क्या करेगी, पीछे की तरफ खींचेगी। सो हम लोग को पता चलेगा कि यहाँ पे, यहाँ से क्या पता चलेगा कि existence of fluid friction, fluid friction exist करता है। And the drag force that a fluid exerts on our hand moving through it, और ड्रैग फोर्स लगती है जो फ्लूइड, जो कि फ्लूइड लगाती है एक्सर्ट्स ऑन our hand, हमारे हाथों पे मूविंग थ्रू इट, उसके जब जैसे जैसे वो चल रहा होगा उसके साथ साथ उसको ड्रैग फोर्स भी लग रहा होगा, जैसे मैंने भी आपको बताया। The drag force depend upon, drag force किस पे डिपेंड करती है, साइज पे डिपेंड करती है, कितना बड़ा ऑब्जेक्ट है, शेप पे डिपेंड करती है, orientation of the object, orientation मतलब क्या है कि ऑब्जेक्ट को किस तरीके से रखा हुआ है। अगर ये आ, मैं यहाँ पे देखूँ, अगर मैं यहाँ से ये पेंसिल देख लूँ, पेंसिल को अगर मैंने इस तरह रखा हो, इस तरह मैंने बाहर निकाला, लेट्स सपोज ये खिड़की, खिड़की से इस तरह बाहर निकाला है, ठीक है। अब मैं दूसरी तरह यहाँ से इस तरह बाहर निकाल लूँ, ठीक है, वर्टिकली अपवर्ड निकाल लूँ, तो इस तरह इसकी ओरिएंटेशन चेंज हो रही है। ओरिएंटेशन को आप लोग सिंपल वर्ड्स में कह सकते हैं position of the object. Properties of the fluid, viscosity and density. Properties of the fluid पे भी डिपेंड करती है, यानी किस फ्लूइड से आप गुजार रहे हैं, ठीक है, उस चीज़ को। ए, अभी हम लोग जो बात करें वो तो एयर से यानी गैस से, अब लिक्विड पे भी अलग डिपेंड करता है, ठीक है। Speed of the object relative to the fluid, तो अगर आप ऑब्जेक्ट की स्पीड देखें, अगर हम लोगों ने जो बोला है एग्जाम्पल में कि विंडो से फास्ट मूविंग कार से आपने हाथ बाहर निकाला हुआ विंडो से, ठीक है, तो उससे क्या होगा कि वो किस पर डिपेंड करेगा, drag force, drag force depend करेगा shape, speed of the object, object की स्पीड पे, यानी मेरे हाथ की स्पीड पे, हाथ कितने स्पीड से जा रही है, फिर गाड़ी कितने स्पीड से चलेगी, जितने गाड़ी स्पीड से चलेगी उतने हमारी हाथ भी स्पीड से चलेगा ना, यानी तो उससे क्या होगा रिलेटिव टू द फ्लूइड, अगर फ्लूइड की स्पीड ज़्यादा होगी हमारे ऑब्जेक्ट की स्पीड से, ठीक है, उससे भी ड्रैग फोर्स डिपेंड करता है, ड्रैग फोर्स उससे भी इन्फ्लुएंस या फिर इन्हेंस होता है, ठीक है। नीचे अगर आप लोग बुक पे देखें, आप point to ponder, sky divers and swimmers change their effective size. Sky divers और जो स्विमर्स होते हैं हवा से जो आ रहे होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, अपने चेंज करते हैं इफेक्टिव साइज को, बार बार अपने साइज को कभी चेंज करें, कभी अपने हाथ को बंद करे होंगे, कभी अपना जिस्म छोटा करने की तरह कर होंगे, बेंड करे होंगे, कभी आ, पूरा एरिया एक्सपोज करते हैं। And orientation by bending, bending से, ट्विस्टिंग से and stretching their body parts. Stretching का मतलब है कि कभी बॉडी पार्ट्स खोल रहे होंगे, देखें अभी इसके फुट्स को देखें तो आप लोग इसके जो फीट है ना, फीट एक अभी यहाँ पे पाँव देख ले तो फूट ही होगा, ठीक है। अभी इसके फूट देखें आप लोग तो क्या हो गए कि उसने अपने पाँव को ना अपनी तरफ बेंड किया हुआ है। तो ये क्या कर रही है असल में, ये अपने ड्रैग फोर्स को कम और ज़्यादा करी इस तरीके से। This allow them to manipulate drag and thereby allowing them to control speed and direction of motion. तो इस तरह अपने आपके स्पीड और डायरेक्शन को ये कंट्रोल में लाती हैं, क्योंकि ये हवा में से जा रही हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पे देखें ये यहाँ से फ्लूइड में से जा रहे हैं तो उसमें ड्रैग फोर्स लगेगा और इसकी डायरेक्शन और मोशन पे भी इफेक्ट पड़ेगा। सो इसीलिए वो अपने बॉडी को ट्विस्ट करते हैं, बेंड करते हैं और स्टार्च करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखेंगे नेक्स्ट स्टोक्स लॉ। तो स्टूडेंट्स अब यहाँ पे अगर आप लोग देखें स्टोक्स लॉ की डेफिनेशन जो है, एक तरह से आप डेफिनेशन बोल सकते हैं इससे। तो अगर आप लोग देखें to find drag force experience by moving falling through fluid, ठीक है। तो find the drag force, drag force निकालना है, इसका मकसद क्या है स्टोक्स लॉ का कि ड्रैग फोर्स निकालना है एक्सपीरियंस बाय मूविंग और फॉलिंग थ्रू फ्लूइड, जब मूव कर रहा हो और साथ में फॉल कर रहा हो फ्लूइड में से। तो अगर आप लोग अपनी बुक में देखें उसमें कुछ आ, कुछ हद तक दिया हुआ है, ठीक है। पढ़ के बताती हूँ मैं आप लोगों को। The viscous drag force on a spherical object. Spherical object क्या होता है, आप यहाँ पे आप लोगों को पता चलना चाहिए कि वाटर ड्रॉपलेट जो होता है ना, वाटर ड्रॉपलेट वो स्फेरिकल है। और स्फेयर क्या होता है असल में, स्फेयर हमारे पास होता है थ्री डी, ठीक है। अगर आप यहाँ पे लिखें स्फेयर हमारे पास क्या होता है, sphere is equal to three D, जबकि सर्कल हमारे पास क्या होता है, सर्कल हमारे पास टू डी होता है, मतलब उसकी दो डायमेंशन होती है, ठीक है। अब स्फेयर हमारे पास थ्री डायमेंशन होती है जिसको हम लोग यहाँ पे पेज पे नहीं बना सकते क्योंकि हमारे पेज क्या है, टू डायमेंशनल है। अगर आप यहाँ पे देखें इस तरह इसकी वाई एक्सिस है, इसकी तरह इसकी नीचे की तरफ इसकी क्या है, एक्स एक्सिस है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे अगर आप लोग देखें drag force is derived from Stokes law, ठीक है। तो ड्रैग फोर्स हमारे पास किससे मिलती है, स्टोक्स लॉ से मिलती है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, स्टोक्स था कौन, तो इस इक्वेशन को सबसे पहले किसने बताया था, ब्रिटिश साइंटिस्ट सर जॉर्ज यानी जी डॉट स्टोक्स इन 1851। इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टोक्स लॉ बोलते हैं। तो स्टोक्स लॉ हर तरह के उसमें अप्लाई होता है, ठीक है, हर तरह के एप्लीकेशंस में। उसके साथ साथ और भी लॉज आते गए हैं, ठीक है। बर्नौलीज लॉ है, उसके बाद तरह तरह के जो हमारे पास लॉज है जो आप लोगों की बुक में गिवन है, ठीक है। बर्नौलीज लॉ पढ़ेंगे, उस पर टॉरिसेल्स थ्योरम पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ पे देखें the viscous drag force on a spherical object, spherical object पे कोई भी ड्रैग फोर्स जो लगता है विस्कस ड्रैग फोर्स, विस्कस का मतलब क्या है, थिकनेस, यानी thickness of drag force on a spherical object is express mathematically by formula. इसको फार्मूला से एक्सप्रेस करते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टोक्स लॉ बोलते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले आप लोग यहाँ पे डायग्राम देखेंगे। डायग्राम यहाँ पे अगर आप देखेंगे हमारे पास क्या है, लेट्स सपोज ये ड्रॉप है, ठीक है, ड्रॉपलेट है। अब इसको मैं थ्री डी तो नहीं बना सकती, सो मैं यहाँ पे सर्कल की फॉर्म में बनाऊंगी। मुझे ये मालूम है कि ये क्या होता है, थ्री डी होता है। अब अगर आप लोग यहाँ पे देखें ये हवा से, हवा में नीचे गिर रहा है, ठीक है, ये ड्रॉपलेट। लेट्स सपोज बारिश हो रही है, ठीक है, बारिश में uh, जब पानी का कतरा नीचे गिरता है, ठीक है, पानी का जो बिल्कुल स्मॉल ड्रॉपलेट होता है, स्मॉल ड्रॉपलेट जो होगा उसको हम लोग, वो किस किस फॉर्म में होता है, स्फेयर की फॉर्म में होता है। तो उसको देखें तो उसमें ड्रैग फोर्स कहाँ लग रही होगी? बॉडी खुद नीचे आ रहा है, ठीक है, डाउनवर्ड, तो इसकी वेलोसिटी क्या है? नीचे है, डाउनवर्ड, ठीक है, वर्टिकली डाउनवर्ड। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग देखें ऊपर की तरफ इसका क्या लगेगा? सिंपल बात है कि ड्रैग फोर्स ऊपर की तरफ लगेगी। अब स्टूडेंट्स अगर आप लोग यहाँ पे देखें कि F is directly proportional to F D. F D हमारे पास किस पे स्टैंड करता है? ड्रैग फोर्स पे डिपेंड करता है। ड्रैग फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके? यहाँ से आपको अगर देखें विस्कोसिटी, जितना गाढ़ा विस्कोसिटी यानी ईटा, ये इस पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। ये हमारे पास जितना गाढ़ा हमारे पास विस्कोसिटी, सॉरी जितना गाढ़ा विस्कोसिटी नहीं, विस्कोसिटी हमारे पास जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा क्या लगेगी? ड्रैग फोर्स लगेगी, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। उसके बाद अगर आप लोग देखें रेडियस से भी डिपेंड कर रहा है, जितना ज़्यादा बॉडी एक्सपोज होगा उतना ज़्यादा क्या लगेगा? ड्रैग फोर्स लगेगा। तो रेडियस पे भी डिपेंड करता है आर ईटा आर। उसके बाद हमारे पास क्या है, अगर आप लोग देखें ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कितनी होगी, हमने भी पढ़ा था पीछे जो हम लोग अभी ड्रैग फोर्स की डिपेंडेंस देखे हैं कि किस किस पे डिपेंड करता है, size, shape and orientation of the body. Size किस पे, आर, और शेप, बॉडी की शेप यानी स्फीयर हम देख चुके हैं। उस बात है कि speed of the object relative to the fluid, speed of the object कितना है, वी है, तो speed of the object relative to the fluid और उस पर प्रॉपर्टीज ऑफ द फ्लूइड यानी विस्कोसिटी और डेंसिटी। अभी हम यहाँ पे विस्कोसिटी से डील करें तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे कि drag force is directly proportional to viscosity, जितना ज़्यादा विस्कोसिटी होगा उतने ज़्यादा हमारे पास ड्रैग फोर्स लगेगा, और रेडियस से भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जितना ज़्यादा बड़ा बॉडी होगा यानी बड़ी ऑब्जेक्ट होगी, कोई भी बड़ा चीज़ होगा यानी ड्रॉप ड्रॉप को हटा के भी, ठीक है, कोई लेट्स सपोज पत्ता है, ठीक है, तो उससे भी ज़्यादा उतनी उसके साइज़ के लिहाज से ड्रैग फोर्स लगेगी, जबकि वेलोसिटी जितनी ज़्यादा होगी उस लिहाज से भी ड्रैग फोर्स बढ़ती जाएगी। अब उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे क्या लगाना है, हम लोगों ने यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लगाना है जिसको हम लोग ए से शो करें, ठीक है। इसको मैं ए कह रही हूँ तो A N R V, N eta R V. अब यहाँ पे अगर आप लोग ए को देखें, A is called proportionality constant, A is called proportionality constant. Proportionality constant का क्या मतलब है कि अभी हमें इसकी वैल्यू नहीं पता थी और उसके बाद आ, उसके बाद साइंटिस्ट वगैरह ने, फिजिशियन वगैरह ने एक्सपेरिमेंट्स किए और इसकी वैल्यू फाइंड आउट की, तो पता चला F D is equal to six pi eta R V. तो स्टूडेंट्स ये आपके पास आ गया इसका फॉर्मूला। तो स्टूडेंट्स इसका यूनिट हमारे पास क्या होगा, इसका यूनिट है क्योंकि फोर्स का यूनिट हमारे पास क्या होता है, पास्कल पर सेकंड, पास्कल सेकंड होता है, पास्कल सेकंड, जिसको हम लोग दूसरी तरह क्या बोल सकते हैं। आप स्टूडेंट्स अगर आप लोग यहाँ पे देखें कि हम लोग यहाँ पे यूनिट ऑफ ईटा निकाल रहे हैं, यानी आ, हम लोग यहाँ पे निकाल रहे हैं विस्कोसिटी का यूनिट निकाल रहे हैं, ठीक है, विस्कोसिटी तो पास्कल सेकंड होगा, ठीक है, इसका यूनिट तो ये पास्कल सेकंड है, पास्कल सेकंड। और नीचे हमारे पास अगर मैं यहाँ पे देखूँ एफ डी, हमें क्या चाहिए, विस्कोसिटी चाहिए, तो हम लोग F D over R V करेंगे क्योंकि सिक्स पाई हमारे पास कॉन्स्टेंट है, इसका कोई यूनिट नहीं होता, यूनिट लेस है, तो हमारे पास F D over R V हो गया। एफ डी हमारे पास क्या है, न्यूटन, और हमारे पास रेडियस कितना है, रेडियस हमारे पास है मीटर, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अभी पता चल गया होगा आप लोगों को मैंने क्या किया यहाँ पर, यहाँ पे अगर आप लोग देखें इसको यहाँ पे यूनिट जो हमारे पास होगा रेडियस का यूनिट है मीटर, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पे देखें रेडियस का यूनिट क्या है मीटर, और वेलोसिटी का यूनिट है मीटर पर सेकंड, ठीक है, मीटर पर सेकंड। मीटर मीटर से मल्टीप्लाई क्या हो गया, एम, एम स्क्वायर हो गया, जबकि यहाँ पे पर सेकंड है जो कि ऊपर आके क्या हो जाएगा एम माइनस टू और एस एस हो जाएगा, क्योंकि ये पहले नीचे था पर था। अब इसके बाद इसका क्या होगा सिंपल हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पे देखें इससे आगे क्या होगा, न्यूटन न्यूटन मीटर स्क्वायर किस पे आ, कैसे खुलेगा हमारे पास, न्यूटन किस पे कैसे खुलेगा, न्यूटन हमारे पास फोर्स होता है, force equal to M A होता है। एम हमारे पास क्या होता है किलोग्राम, और ए क्या होता है एम एस माइनस टू, और उसके बाद एम माइनस टू और एस। इसको आप लोग, ये आप लोगों का क्या हो गया यूनिट हो गया पास्कल सेकंड का, और यहाँ पास ईटा का यूनिट आ गया जिसको हम लोग क्या बोलते हैं विस्कोसिटी बोलते हैं। अब इसके बाद students for drag force body must be in motion, for drag force body must be in motion. Drag force होने के लिए ज़रूरी है कि बॉडी मोशन में हो, और इसकी लिमिटेशंस क्या है, लिमिटेशंस ये है कि ये सिर्फ किस पे अप्लाई होता है, लिमिटेशंस, इसीलिए हम लोग इसको ज़्यादातर यूज़, ये हमारे पास किसी काम में नहीं आता, ठीक है, मतलब किया तो सही है, लेकिन हम लोग यहाँ पे ये बोल सकते हैं Stokes law is only applicable for, is only applicable for spherical object, applicable for spherical object, ठीक है। क्यों ये सफेरिकल ऑब्जेक्ट पे लगता है, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे देखिए, क्योंकि उसने लिया ही सफ़ेद था, और इसीलिए हमारे पास ये सिर्फ क्या हो रहा है सफेरिकल ऑब्जेक्ट्स पे ही अप्लाई होता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारा ये लेक्चर तो कंप्लीट हो गया। इससे पहले हम लोग थोड़ी सी कुछ लाइन पढ़ेंगे, ठीक है, बुक्स में जो आपके गिवन है। तो अगर आप लोग यहाँ पे देखें, this equation was first set forth by the British scientist Sir George G dot Stokes in 1851, is termed as Stokes law. Stokes law finds application in several areas, particularly with regard to the settling of the sediment in fresh water and in measurements of the viscosity of fluid. Measurements of the viscosity of fluid. Viscosity of fluid को find out करने में भी Stokes law apply होता है, और ये कहाँ अप्लाई होता है settling of sediments in fresh water. Settling of sediments का क्या मतलब है कि कोई भी जो नीचे जो कच, जो बैठ जाता है, ठीक है, कचरा वगैरह बोलते हैं, फिर पत्थर बोलते हैं, पत्थर जो नीचे जाके सेडिमेंट्स बन के बैठ जाता है फ्रेश वाटर में, उसके लिए भी हम लोग इसको अप्लाई करते हैं। लेकिन अगर आप सेडिमेंट का एंटोनिम देखें तो फ्लोटिंग होगा, ठीक है। सेडिमेंट का मतलब क्या है, सेटल डाउन, जो नीचे जाके सेटल डाउन हो जाता है वाटर में या फिर किसी फ्लूइड में। तो ये स्टूडेंट हमारा आज का लेक्चर था। उम्मीद करती हूँ लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। लेक्चर पसंद आए तो लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में टर्मिनल वेलोसिटी पढ़ेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।